Hi friends, welcome to my channel. सबको जय माता दी और नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज के वीडियो में मैं आपसे नवरात्रि पूजा की सबसे सरल विधि शेयर करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, पूजा शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पे सबसे पहले गंगा जल छिड़केंगे जहाँ हम पूजा करेंगे। और मैंने लकड़ी का पाटा लिया है और उस पर लाल कलर का आसन बिछाया है मैंने। और माता रानी का नाम लेंगे और हम पूजा शुरू करेंगे। तो हमने यहाँ पे माता रानी की फ़ोटो ली है, नौ माताएँ हैं इसमें। आप चाहे तो मूर्ति भी ले सकते हैं। और सच्चे मन से माता रानी की हम पूजा करेंगे। और ये मैंने माता रानी को चुन्नी चढ़ाई है, ये लाल कलर की चुनरी है। माता को लाल कलर बहुत ही प्रिय होता है। फिर हम यहाँ पे चावल की ढेरी रखेंगे और ढेरी पे हम गणेश भगवान को विराजमान करेंगे। नौ दिन के लिए हम गणेश भगवान और माता रानी और कलश की स्थापना करेंगे यहाँ पे। तो ये मैंने छोटे से गणेश भगवान लिए हैं। ये चांदी की मूर्ति है, अगर आपके पास मूर्ति ना हो तो आप सुपारी में मोली बांध के भी पूजा कर सकते हैं, मोली लपेट के। और फिर हम माता रानी को फूल माला चढ़ाएंगे। और हमें फूल को अच्छे से धो लेना है और जो भी फल होते हैं उसको भी हमें धो लेना चाहिए चढ़ाने से पहले। फिर यहाँ पे हम अष्टदल बनाएंगे और यहाँ पे हम कलश की स्थापना करेंगे। अगर आपको अष्टदल बनाना आते हैं तो आप बनाएं और नहीं तो आप चावल की ढेरी पे भी स्थापना कर सकते हैं कलश की। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अष्ट अष्टदल बनाया है। अब इसमें हम हल्दी और कुमकुम भी चढ़ाएंगे। और ये मैंने मिट्टी का बर्तन लिया है, आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगा। इसमें हल्दी कुमकुम का टीका लगाएंगे और इसमें हम अपने ज्वारे उगाएंगे और ये मूली भी बांधेंगे हम। तो हमने मूली बांध ली है और मैंने मिट्टी ली है, इसमें थोड़ा सा रेत मिलाया है, उसको हमने अच्छे से साफ़ कर लिए थे। और ये ज्वारे हैं, इसे मैंने रात में भिगो लिया था अच्छे से धो के और ये अच्छे से फूल गए हैं। और इस तरीके से ज्वारे उगाने से हमारे अच्छे से ज्वारे आते हैं। फिर हम थोड़ा सा इसमें मिट्टी डालेंगे इस बर्तन में, फिर हम ज्वारे डालेंगे, फिर हम मट्टी डालेंगे और ज्वारे डालेंगे। इस तरीके से हमें इसमें रखना है ज्वारे को। तो हमने अच्छे से डाल लिया है और अब इस इसमें बीच में से हम थोड़ा सा जगह बनाएंगे क्योंकि हम इसमें अपना कलश रखेंगे। अब थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे और पानी हमें ज़्यादा भर के नहीं डालना है। अब हम यहाँ पे अष्टदल पे अपने रखेंगे ज्वारे वाला बर्तन। और ये कलश के लिए हमने ये लोटा लिया है तांबे का, आप चांदी का भी ले सकते हैं, आप मट्टी का भी ले सकते हैं। अब इसमें हम स्वास्तिक बनाएंगे और त्रिशूल भी बनाएंगे। रोली को हमने थोड़ा सा पानी डाल के भिगो लिया था तो मेरा स्वास्तिक बन गया है।
और अब इसमें हम गंगा जल डालेंगे सबसे पहले। और फिर मैंने यहाँ पे अक्षत लिया है, दो सुपारी, दो लौंग और मैंने एक सिक्का लिया है और हल्दी और रोली ली है, वो भी हम डाल देंगे और थोड़ा सा गुलाब जल भी डालेंगे और हम इत्र भी डालेंगे इसमें। अब कलश में हम पानी भरेंगे तो हमें ज़्यादा पानी नहीं लेना है, थोड़ा सा पानी लेंगे हम, थोड़ा सा मतलब पूरा नहीं भरेंगे। और ये मैंने नारियल लिया है पानी वाला, इसमें हल्दी कुमकुम का टीका लगाएंगे। और मैंने नारियल में चुन्नी बांधने के लिए लिया है, तो हम अच्छे से चुन्नी लपेट लेंगे इसमें। और फिर हम मोली बांधेंगे इसमें। अब हमने मोली बांध ली है और ये नारियल का जो ये वाला हिस्सा होता है ना, जो पेड़ से टंगा होता है, वो वाला हिस्सा हम अपनी साइड रखेंगे। तो अभी हम यहाँ नारियल रख देते हैं। और मैंने अक्षत लिया है, ये कलश की कटोरी है, तो इसमें अक्षत में मैं हल्दी और कुमकुम मिलाऊंगी। और मैंने ये आम के पत्ते लिए हैं, तो इसमें हम हल्दी कुमकुम का टीका करेंगे। अगर आपको आम के पत्ते ना मिले तो आप अशोक के पत्ते भी ले सकते हैं, पान के पत्ते भी ले सकते हैं। तो हल्दी कुमकुम का मैंने टीका लगा लिया है इसमें। अब इसे हम कलश में लगा लेंगे। और ये हमारी जो कटोरी है, कलश में इसे हम ऐसे रखेंगे इस तरीके से। फिर कलश को हम अभी ज्वारे वाले बर्तन में रखेंगे और इसको हम थोड़ा सा दबा के रखेंगे और अच्छे से चेक कर लेंगे कि हमारा कलश हिले ना। और ये हम नारियल रख देंगे इस पर। तो हमारा कलश बिल्कुल तैयार हो गया है। अब मैं चावल की थोड़ी सी ढेरी यहाँ डालूँगी, यहाँ पे मैं दिया जलाऊँगी। तो हमें अपना दीपक चावल की ढेरी पे रखेंगे, ऐसे नहीं रखेंगे। अब इसमें भी हल्दी कुमकुम का मैं टीका जो है वो भी डालूँगी चावल की ढेरी पे। और ये मैंने दिया लिया है, इसमें मैंने तिल का तेल डाला है। तो हम माता रानी का नाम लेंगे और दीप को प्रज्वलित करेंगे। तो हमने दीपक जला लिया है। इसके बाद हम गणेश भगवान की पूजा शुरू करते हैं। तो गणेश भगवान को स्नान कराएंगे और चंदन और रोली का टीका लगाएंगे और अक्षत चढ़ाएंगे गणेश भगवान को। उसके बाद इत्र चढ़ाएंगे।
और हमने वस्त्र रूप में मोली लिया है तो हम मोली चढ़ाएँगे गणेश भगवान को। और ये जनेऊ भी चढ़ाएँगे गणेश भगवान को, फूल अर्पित करेंगे। पूजा में हमें सबसे पहले गणेश भगवान की पूजा करनी चाहिए, उसके बाद हम कलश में भी गंगा जल छिड़केंगे और दीपक दीपक में भी, और फिर हल्दी कुमकुम का टीका लगाएँगे कलश में, अक्षत चढ़ाएँगे और फूल माला चढ़ाएँगे। फिर हम कलश में, फिर हम दीपक में भी हल्दी कुमकुम का टीका लगाएँगे, अक्षत चढ़ाएँगे। अलावा भी हम पूजा में चढ़ाएँगे, फूल चढ़ाएँगे। उसके बाद हम माता रानी को स्नान कराएँगे। अगर आपके पास मूर्ति है तो पंचामृत से स्नान कराएँ। फिर इसके बाद माता रानी को चंदन, हल्दी, कुमकुम का टीका लगाएँगे, सिंदूर चढ़ाएँगे माता रानी को और सारी माताओं को हम हल्दी, कुमकुम और चंदन का टीका लगाएँगे, सिंदूर चढ़ाएँगे। उसके बाद अक्षत चढ़ाएँगे माता रानी को। फिर माँ को हम वस्त्र रूप में कलावा चढ़ाएँगे और वैसे भी हमने माता रानी को चुन्नी चढ़ाई है यहाँ पे। फिर माता रानी को हम इत्र चढ़ाएँगे। अगर आपके पास साड़ी है या सूट है तो आप माता रानी को चढ़ाएँ यहाँ पे। फिर माता रानी को फूल चढ़ाएँगे। तो मैंने यहाँ गुलाब का फूल लिया है और ये माता रानी का श्रृंगार का सामान है, मैंने लिया है। तो श्रृंगार चढ़ाएँगे। आपकी जितनी यशा शक्ति आप माता रानी को श्रृंगार का सामान चढ़ाएँ। चूड़ी, बिंदी, मेहंदी और मैंने बहुत और सिंदूर लिया है। जो उसके बाद हम धूप से गणेश भगवान की पूजा करेंगे, फिर कलश की पूजा करेंगे, फिर माता रानी को भी धूप दिखाएँगे। और ये मैंने भोग में पंच पंच फल, ये पांच तरह के फल लिए हैं, बतासे और पंचमेवा है और ये पान है, सुपारी, लौंग, इलायची, ये भी हम यहाँ रख देते हैं। ये भी माता रानी को चढ़ाएँगे हम और जल भी चढ़ाएँगे। आप मिठाई भी चढ़ा सकते हैं, गुड़ भी चढ़ा सकते हैं माता रानी को, जो भी आपकी यशा शक्ति है आप माता रानी को भोग चढ़ाएं। फिर हम पहले गणेश भगवान को दक्षिणा रखेंगे, फिर माता रानी को, फिर कलश में भी।
उसके बाद हम दीपक जलाएँगे देसी घी का और हम आरती करेंगे। तो मैंने पहले हवन कर लिया है और मैंने आपसे वीडियो में शेयर नहीं किया है। उसके बाद हम गणेश भगवान की आरती करेंगे, फिर माता रानी की आरती करेंगे। जो भी आपकी आरती आती है, आप माता रानी की आरती गाएँ, नहीं तो आप बुक से भी कर सकते हैं। फिर कलश में भी आरती करेंगे। आरती हमारी हो गई है, अब हम गंगा जल से आचमनी करेंगे तीन बारी। फिर गणेश भगवान को आरती दिखाएँगे, कलश में दिखाएँगे, माता रानी को आरती दिखाएँगे। उसके बाद मैं कपूर की भी आरती करूँगी कपूर से। तो ये कपूर लिया है मैंने और इसमें मैं दो लौंग से आरती, दो लौंग भी डालूँगी कपूर में। फिर हम आरती करेंगे कपूर से। तो गणेश भगवान की करेंगे, माता रानी की और कलश की भी हम आरती दिखाएँगे कपूर आरती। तो आरती हो गई, अब हम आरती देंगे। फिर जल, फिर हम भोग लगाएँगे। तो भोग से फिर हम जल में, जल से आचमनी करेंगे भोग में। फिर गणेश भगवान को भोग लगाएँगे, फिर माता रानी को भोग लगाएँगे, फिर कलश में स्थापित सभी देवतागण को भोग लगाएँगे। उसके बाद हम जल से छींटे देंगे। तो फ्रेंड्स, अब हाथ में हम फूल लेंगे, अक्षत लेंगे, कुमकुम लेंगे और हाथ जोड़ के प्रार्थना करेंगे, माता रानी से विनती करेंगे, चरण वंदना करेंगे। अगर पूजा में हमसे किसी प्रकार की गलती हुई तो माता रानी क्षमा करना हमें। फिर हम यहीं पे फूल और अक्षत छोड़ देंगे माता रानी के आगे और सारे घर में हम अपनी ये आरती को दिखा देंगे अच्छे से। और फिर हम हाथ जोड़ेंगे सभी भगवान को, आरती ले लेंगे हम। तो फ्रेंड्स, मेरी नवरात्रि की पूजा सबसे सरल विधि मैंने आपसे शेयर करी है। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय माता दी।